Bigg Boss season 16 के घर के अंदर आने वाले WEEKEND Ka VAAR के एपिसोड के दौरान Salman Khan ने माना शिव ठाकरे और सुंबुल तौकीर खान जो हैं है रियल, और बाकी घर वाले जो हैं उसके पूरी तरह से यहाँ पर झटका लगने वाला है, जिनमें अर्चना गौतम फूट फूट कर जो है वो रो पड़ेगी। अर्चना गौतम जो है उनके आँखों से आँसू निकलते हुए नजर आएँगे। आखिर क्यों निकलेंगे अर्चना के आँसू, यही बात आप सभी दर्शकों को हम बताएँगे। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick Tv News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया है दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। आपको बताते हैं अब तक जो है 10 हफ्ता हो चुका है, यानी कि 10 WEEKEND Ka VAAR हो चुके हैं और ज्यादातर WEEKEND Ka VAAR के एपिसोड में या तो सुंबुल तौकीर खान की बेइज्जती होती है या तो सुंबुल तौकीर खान को इंपॉर्टेंस ही नहीं दी जाती। अब सुंबुल तौकीर खान को धीरे-धीरे जो है Salman Khan जो है वो पसंद करने लगे हैं और शिव ठाकरे पर भी वो धीरे-धीरे जो है वो पसंद करने लगे हैं और इन्हें थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है Salman Khan की तरफ से। हालाँकि मेकर्स ऐसा नहीं चाहते हैं। अब आपको बताते हैं यहां पर हुआ क्या दोस्तों, यहां पर हुआ क्या, घर में Salman Khan ने आखिर क्यों कहा आ, कि आ, यहां पर पूरी तरह से शिव ठाकरे और सुंबुल तौकीर खान है रियल, ऐसा क्यों कहा बताते हैं। इस हफ्ते में बहुत सारी लड़ाइयां हुई, बहुत सारी फेक लड़ाइयां हुई, जिनमें प्रियंका और आपको बताना चाहते हैं अर्चना भी शामिल थे। और यहां पर अर्चना की तरफ से ज्यादा हो रहा था, ऐसा लग रहा था कि अर्चना और प्रियंका के बीच में लड़ाई होती है, झगड़े होते हैं, टास्क में मिल जाते हैं, फिर टास्क में मिल जाते हैं, फिर शाम तक जो है एक दूसरे से गले लगा लेते हैं। इस वजह से जो है यहाँ पर उनकी लड़ाई जो है काफ़ी ज़्यादा फेक लग रही थी। तो अब यहाँ पर घर वालों के सामने ये ऐलान करते हुए नजर आएँगे कि इस हफ्ते कुछ, कुछ भी नहीं किया घर वालों ने, जो भी किया वो लड़ाई जो है वो पूरी तरह से फेक लगी हमें, ऑडियंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। यहाँ पर साफ-साफ तौर पर तो कहा नहीं Salman Khan ने, लेकिन इशारों इशारों में जरूर कह दिया अर्चना और प्रियंका की व-, मतलब वहां पर उनका निशाना था। तो आपको बता दें दोस्तों, यहां पर शिव ठाकरे और जो सुंबुल तौकीर खान है उन्हें रियल कन-, मतलब रियल कंटेस्टेंट है ऐसा भी उन्होंने कहा Salman Khan ने, और कहा कि यहां पर जो भी कंटेस्टेंट आए हैं वो मतलब कहीं ना कहीं फेक होने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन शिव ठाकरे और सुंबुल तौकीर खान जो हैं वो आज तक ना फेक किए हैं ना फेक करते हुए नजर आते हैं। ये बात जो है वो कहते हुए नजर आएँगे सारे घर वालों के सामने। तो यहां पर जब अर्चना गौतम की तारीफ नहीं होगी, यहां पर अर्चना को इंपॉर्टेंस ही नहीं देंगे Salman Khan, जब शिव ठाकरे और सुंबुल तौकीर खान को इंपॉर्टेंस देंगे तो यहां पर पूरी तरह से रोते हुए नजर आएगी दोस्तों। यहां पर कोई और नहीं बल्कि आपको बताना चाहते हैं यहां अर्चना गौतम फूट फूट कर रोते हुए नजर आएगी। हालाँकि प्रियंका को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहाँ अर्चना जो है ज़रूर काफ़ी ज़्यादा रोते हुए नजर आएगी। तो ये बड़ी बात जो है वो निकलकर सामने आ रही है दोस्तों। सोचा आप सभी दर्शकों के साथ हम जो है वो शेयर कर लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो इस वीडियो को कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा दोस्तों। चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और क्या आपको भी लगता है कि प्रियंका और अर्चना की जो लड़ाई हुई थी वो फेक थी? क्या आपको लगता है क्या शिव ठाकरे और सुम्बुल तौकीर खान रियल है आपके अकॉर्डिंग? तो कमेंट के जरिए आप हमें ये बात भी बता सकते हैं। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों।